हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Sarkaari Hut में। तो इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो कि HNBUMU की वेबसाइट पर अपडेट की गई है कल 8 तारीख को, यानी कि 8 नवंबर को। तो काफ़ी सारे जो स्टूडेंट थे nursing aptitude के सिलेबस के लिए काफ़ी टाइम से परेशान थे, क्योंकि कुछ क्लियर कट इन्फॉर्मेशन नहीं दी गई थी। ऑफिशियल जो थी कोई भी इन्फॉर्मेशन नहीं थी कि जो आपका nursing aptitude का सिलेबस है वो क्या होगा, आपको क्या क्या पढ़ना चाहिए। तो जैसे कि पहले हमें कुछ भी नहीं पता था, तो हमने मैंने जो है अपने अकॉर्डिंग nursing aptitude की आपको पीडीएफ दे दी थी, नोट्स दे दिए थे, ठीक है। और उसका एक कल टॉपिक भी डिस्कस करा था मैंने वीडियो में, जो कि आपका डोज कैलकुलेशन के ऊपर था। लेकिन उसके बाद जब मैंने वीडियो अपलोड कर दी थी, उसके कुछ देर बाद आ, मतलब जो ऑफिशियल सिलेबस था वो मैंने वेबसाइट पर देखा, क्योंकि कल ही अपडेट हुआ था तो मुझे पता नहीं था। कुछ स्टूडेंट्स ने मुझे कमेंट सेक्शन में बताया था, तब मैंने जाकर चेक करा। तो ऑफिशियल सिलेबस जो आ चुका है, आपको डाउनलोड किस तरीके से करना है वो मैं आपको यहाँ पर पहले दिखा देता हूँ, फिर उसके बाद हम आगे बात करेंगे। तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखना, ओके। तो आपको क्या करना है, HNBUMU dot A C dot in इस ऑफिशियल वेबसाइट पे आना है। फिर यहाँ पर जो आपके पास ऑप्शन आ रहा था अप्लाई फॉर नर्सिंग या पैरामेडिकल एंट्रेंस एग्जाम, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप ऊपर की तरफ देखेंगे, यहाँ पर आ रहा है सिलेबस फॉर नर्सिंग, ये तो ये आ रहा है syllabus for nursing aptitude 2021, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके पास पीडीएफ डाउनलोड करने का ऑप्शन आएगा। तो आप उसको जब आप डाउनलोड करेंगे और फिर जब आप ओपन करेंगे तो इन्होंने जो है ये इस तरीके का सिलेबस दिए है। इन्होंने 7 टॉपिक दिए हैं जो कि आपको पढ़ने हैं आपके एंट्रेंस एग्जाम के लिए। और जो मेरी एक्सपेक्टेशन नहीं थी, क्योंकि एक जो इन्होंने टॉपिक्स दिए बहुत ही इजी टॉपिक दिए हैं, क्योंकि ये बिल्कुल भी nursing aptitude से ज़्यादा कुछ रिलेट करता नहीं है सिलेबस, लेकिन फिर भी इन्होंने ऐसा सिलेबस दिया है। तो आप सभी के लिए तो अच्छा ही है कि बहुत ही ईजी सा सिलेबस है इसके लिए, ठीक है। तो ये जो भी 7 टॉपिक हैं, तो जो प्रीवियस वाले मैंने पीडीएफ के नोट्स दिए थे वो मैंने अपने अकॉर्डिंग दिए थे, क्योंकि तब तक कुछ ऑफिशियली डिसाइड नहीं हुआ था, ऑफिशियली अपडेट नहीं किया गया था, ठीक है। तो अब आप वो नोट्स जो है बिल्कुल भी ना पढ़ें। ये जो 7 टॉपिक हैं इस पर मैं एक एक लेक्चर जो है बना दूंगा, ठीक है। मतलब 1 से लेकर 7 तक आपकी 7 वीडियोस आएंगी इसके ऊपर, ठीक है। जो भी टॉपिक्स हैं हर वीडियो में, जो कि आपकी 8 से 10 मिनट की एक वीडियो होगी, उसमें हम एक एक टॉपिक को जो है लेकर चलेंगे। बस आप उतना देख लेना और उसके थोड़े बहुत नोट्स बना लेना और उन्हीं का रिवीजन कर लेना, ठीक है। आपका nursing aptitude जो है वो तैयार हो जाएगा। और मैं कोशिश कर रहा हूँ कि फिजिक्स और केमिस्ट्री के लिए भी जो है मतलब आपके लिए नोट्स डालता रहूँ, तो वो मैं वो भी जो है मैं बीच बीच में डालता रहूंगा, ठीक है। तो अब आपको nursing aptitude की बिल्कुल भी चिंता करने की जरूरत नहीं है। जो भी ये 7 टॉपिक हैं, एक एक वीडियो में आपके 7 टॉपिक जो है पहले कंप्लीट कर लेंगे, उसके बाद हम फिजिक्स और केमिस्ट्री और बायोलॉजी की बात करेंगे, ठीक है। तो मैं कोशिश करूंगा कि जल्दी से जल्दी आपके 7 जो टॉपिक हैं वो कंप्लीट करा दूं, ठीक है। तो आप जो अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना, ताकि जब भी इससे रिलेटेड वीडियो अपडेट अपलोड होगी तो उसका नोटिफिकेशन जो आपको तुरंत मिल जाएगा। और उस लेक्चर को पूरा देखना, उसके नोट्स प्रिपेयर करना और उन्हीं को रिवाइज करना, ठीक है। और आपका जो nursing aptitude है आराम से अच्छे से तैयार हो जाएगा, ताकि आप 20 में से कम से कम जो है 15 से 16 क्वेश्चंस अच्छे से कर पाए, ओके।
तो बस यही इन्फॉर्मेशन देनी थी, यही अपडेट देना था जो कि ऑफिशियल अपडेट कल आया था ऑफिशियल वेबसाइट पे, ठीक है। तो I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो आप इसको लाइक कर सकते हैं और कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, ओके। और जिन्होंने भी अभी तक फॉर्म नहीं भरा है वो प्लीज़ फॉर्म भर लीजिए, 11 नवंबर जो है लास्ट डेट है। और कोई भी डाउट है उससे रिलेटेड तो आप मुझसे पूछ सकते हैं या फिर प्लेलिस्ट में जाके उससे रिलेटेड कोई भी आप वीडियो चेक कर सकते हैं, आपको वहाँ पर इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। Okay, so thank you and have a nice day.